नमस्कार विद्यार्थियों, मैं पुष्पेंद्र आकोदिया स्वागत करता हूं आप सभी का ASL परिवार के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। लास्ट क्लास में हम बहुपद के अंदर कुछ बीजीय सर्वसमिकाओं को डिस्कस कर रहे थे। एक बार हम उनको वापस से रिवाइज करते हैं, उसके बाद उनके ऊपर बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं उनको एक बार सॉल्व करेंगे। तो लास्ट क्लास में सबसे पहले हमने पढ़ा था, जो फर्स्ट सर्वसमिका हमने पढ़ी थी कि x प्लस वाई का अगर मैं होल स्क्वायर करूंगा तो पहली संख्या का स्क्वायर होगा टू एक्स वाई आएगा और वाई स्क्वायर आएगा। दूसरी सर्वसमिका थी x माइनस वाई का अगर मैं होल स्क्वायर करूंगा तो y की जगह सिर्फ माइनस वाई आपको यहाँ पर रखना है, तो आपका ये आएगा। थर्ड वाला हमने पढ़ा था कि x square minus y square को अगर मैं करता हूँ, x square minus y square को अगर मैं करता हूँ तो पहले तो दोनों का माइनस आएगा, या दोनों को जोड़ जोड़ दो और फिर दोनों को घटा के आपस में गुणा कर दो, ठीक है। फोर्थ वन थी हमारी, जब हमने x प्लस ए और x प्लस बी टाइप के किए थे तो x का स्क्वायर कर दो, a और b दोनों को जोड़ दो और x से गुणा कर दो और फिर a और b दोनों को आपस में गुणा कर दो, ठीक है। ये तो हमने देखा था दो चरों के लिए। तीन चर के लिए क्या था हमारा, x plus y plus z का अगर मैं होल स्क्वायर करने जाऊं तो पहली संख्या का स्क्वायर, दूसरी संख्या का स्क्वायर, तीसरी का स्क्वायर, पहली और दूसरी को गुणा करो दोगुना कर दो, दूसरी और तीसरी को गुणा करो दोगुना कर दो, और तीसरी और पहली को गुणा करो और दुगना कर दो। करेक्ट है। ये पांचों सर्वसमिकाएं थी हमारी, वो केवल द्विघात बहुपद के लिए थी। इसके बाद हमने त्रिघात बहुपद के लिए दो सर्वसमिकाएं देखी थी। छठा वाला था आपका x प्लस वाई का अगर मैं होल क्यूब करता हूं तो क्या किया था हमने, पहले का क्यूब, दूसरे का cube plus three x y x plus y. एक तो ये रूप हमने पढ़ा था और एक हमने पढ़ा था कि पहले का क्यूब कर दो, फिर पहले के क्यूब को घटाते हुए जाओ और दूसरे की घात को बढ़ाते हुए जाओ। क्या देखा था, पहले का क्यूब करो, पहले की घात को घटाते हुए जाओ, दूसरे की घात को बढ़ाते हुए आओ। ये छठी हो गई अपनी। सातवीं हमने देखी थी, अगर मैं x माइनस वाई का होल क्यूब करता हूं तो y की जगह सब जगह माइनस वाई रख दो।
और दूसरा मेथड कैसे लिख सकते हो? X की घात तीन, ठीक है? एक बार आप देख लीजिए, स्पेशली ये तो हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा हुआ है, इस स्टार्टिंग की चार सर्वसमिकाएँ, यह वाली कि तीनों का पहले वर्क करो, पहली दूसरी को गुणा कर दो, दुगना कर दो, दूसरी तीसरी को गुणा कर दो, उसको भी दुगना कर दो, तीसरी और पहली को गुणा करो, उसको भी दुगना कर दो। जो क्यूब वाला है आपका, पहले का क्यूब, दूसरे का cube, three x y x plus y. अगर ये वाला नहीं है तो x की घात को घटाते हुए जाओ, x cube, x square, x x की घात ज़ीरो। और इधर की तरफ़ से y की घात को घटाते हुए लाओ, y cube, y square, y y zero, बीच वाले दोनों पदों में तीन तीन से गुणा कर दो। करेक्ट है? अब हम इसके बेस कुछ क्वेश्चंस को एक बार सॉल्व करेंगे। ये वाली सर्वसमिकाएँ हमारी थी। एक क्वेश्चन है हमारा, पहला वाला जो है ये है three a plus four b का क्यूब। तो फॉर्मूला क्या था हमारा, एक बार फॉर्मूला मुझे कमेंट में लिख के बताइए। अगर मुझे a प्लस बी का क्यूब करना है या प्लस एक्स प्लस वाई का अगर क्यूब करना है तो इसका फॉर्मूला क्या था, हमने क्या फॉर्मूला सीखा था? सर्वसमिका हमारी ये था x प्लस वाई का अगर मैं क्यूब करता हूँ तो क्या होगा, मुझे पहले का क्यूब कर दो, दूसरे का क्यूब कर दो, three x y x plus y. ठीक है, यही फॉर्मूला था। X की जगह तीन ए रखो तो क्या होगा, तीन ए का क्यूब, y की जगह फोर बी रखो तो फोर बी का घन प्लस तीन, ये आपका x हो गया, ये आपका y हो गया, और उसके साथ में क्या होगा, three a plus four b. देखो एक बार कोई दिक्कत है क्या? सिंपल फॉर्मूले में मान रखा है, x की जगह ये आ जाएगा, y की जगह फोर बी आ जाएगा। थ्री ए का क्यूब हो गया, फोर बी का क्यूब हो गया, तीन गुना एक्स वाई एक्स वाई और ये एक्स प्लस वाई। करेक्ट, कोई दिक्कत? अब इसको हम सॉल्व करते हैं। आपका तीन का घन कितना होता है बताओ एक बार, तीन का घन कितना होता है? ये होगा आपका सत्ताईस ए क्यूब। चार का घन कितना होगा आपका चौसठ बी क्यूब। इसको देखो क्या आएगा यहाँ पे, ये आ गया तीन चार बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस को मेरे को तीन से गुणा करना है, तीन और तीन गुना चार बारह हो गया, बारह को तीन से गुना छत्तीस आ गया, छत्तीस को अगर मैं तीन से गुना करूंगा तो नब्बे अठारह एक सौ आठ, एक सौ आठ आपका आएगा ए स्क्वायर बी। इधर वाले में देखो वापस, ये बारह बारह तिया छत्तीस, छत्तीस को आपको चार से गुना करना है, छत्तीस को चार से गुना करोगे तो चौबीस, चार हासिल लगी दो, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस। ये देखो A B B A B square.
करेक्ट? कोई दिक्कत? पहले वाले का क्यूब किया है, दूसरे वाले का क्यूब किया है, इनको आपस में गुणा किया है, चार तिया बारह बारह तिया छत्तीस छत्तीस को तीन से गुणा किया एक सौ आठ, ये ए था, बी था, ए था, ए स्क्वायर भी हो गया, ये आपका हो गया बारह तिया छत्तीस छत्तीस को चार से गुणा किया एक सौ चौवालीस, ये ए था, बी था, बी था, ए बी स्क्वायर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आप लेते हैं, सेम फॉर्म का है, five P minus three Q का होल क्यूब। ठीक है, क्या फॉर्मूला था हमारा? X minus Y का अगर मुझे होल क्यूब करना है तो पहले वाले का क्यूब माइनस दूसरे वाले का क्यूब माइनस तीन x y x minus y. Correct, यही फॉर्मूला था। मान रखना स्टार्ट करो, पाँच पी का क्यूब माइनस तीन क्यू का क्यूब माइनस तीन माइनस तीन एक्स की जगह आपका आ जाएगा पाँच पी, ये आपका तीन क्यू और ये आपका करेक्ट। सॉल्व करो, पाँच का एक सौ पच्चीस, पी की घात तीन, तीन का क्यूब सत्ताईस, क्यू की घात तीन, देखो कितना आएगा यहाँ पे, पी है क्यू है पी है, तो ये तो आपका आ गया पी स्क्वायर क्यू। संख्या कितनी आएगी? पाँच को पाँच से गुणा किया पच्चीस आ गया, और उस पच्चीस को नौ से गुना किया दो सौ पच्चीस आ गया। ठीक है, माइनस माइनस आपका प्लस बन जाएगा, इसमें क्या आएगा पी क्यू क्यू, ये आपका पी क्यू स्क्वायर हो गया। सॉल्व करो, ये आपका आएगा तीन, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस को अगर मैं पाँच से गुणा करूंगा, सत्ताईस गुना पाँच सौ और पैंतीस, एक सौ पैंतीस। ठीक है, सात पंजे पैंतीस का पाँच हासिल लगी तीन, एक सौ पैंतीस, ये आपका आंसर है। करेक्ट, माइनस चिन्ह यहाँ भी सही लिखा है, माइनस यहाँ भी लिखा है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, बाकी सिर्फ हमको गुणा करना है। एक बार देखिए कोई दिक्कत है क्या इसमें, चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत हो तो बताइए, कमेंट करके बताइए। करेक्ट है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। क्या बोलता है, उपर्युक्त सर्व समीकाएं प्रयोग करके, मतलब जो हमने पढ़ी है उनको प्रयोग कर, करना है, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। ये इनका बोलने का मतलब है कि आपको सिंपल गुणा नहीं करना है, सर्व समीकाओं का उपयोग करो, सर्व समीकाओं का उपयोग करते हुए 104 की घात तीन का मान अपने को निकालना है। तो देखो कैसे निकालेंगे, ये आपका क्वेश्चन है 104 की घात तीन। ठीक है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? कोई दिक्कत है लिखने में? 104 को 100 प्लस चार लिखने में दिक्कत? आप पूछोगे सर क्यों लिखा? इसलिए लिखा बेटा कि हमारा जो x प्लस वाई का घात तीन का जो फॉर्मूला है वो कुछ इस तरह से काम करता है। ठीक है, कुछ इस तरह से काम करता है। इस तरह से काम करने के लिए अगर आप इसको मैं x प्लस वाई के रूप में लिख पाऊंगा तो ये फॉर्मूला लगा पाऊंगा, तभी मेरी सर्वसमीका लगेगी। चलो लगाओ फॉर्मूला। सबसे पहले क्या आएगा? सौ की घात तीन, फिर क्या आएगा? चार की घात तीन, फिर क्या आएगा? तीन गुना सौ गुना चार गुना सौ प्लस चार। ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक नहीं है तो चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्या हो गया आपका? एक बार, दो बार, तीन बार, ये हो गया सोलह, चार चौको सोलह, सोलह तिया चौंसठ। अब इसको हमको सॉल्व करना है, तो ये क्या हो गया? बारह, ये आपका आ गया बारह। तो इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं, देखो बारह गुना, मतलब इस पहले वाले को मैंने हल कर लिया है, अब मैं दूसरे वाले को हल कर रहा हूं तो बारह चौको अड़तालीस, जीरो जीरो, करेक्ट। तीन को चार से गुना किया बारह आया, बारह को सौ से गुना किया बारह सौ आया, बारह सौ को सौ से गुना किया तो इतना आपका आ गया। तीन को चार से, आ, तीन को चार से गुना किया बारह आया, बारह को चार से गुना किया अड़तालीस आया, अड़तालीस को सौ से कर दिया अड़तालीस सौ आ गया। अब इसको हल कर लो, क्या बोलता है ये? दो चार छः, तीन बार आ गया ना, तो एक दो तीन चार पाँच छः जीरो और एक तो ये हो गया आपका करेक्ट। ये आपका आ गया चौंसठ। ये कितना है? चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो और ये बारह हो गया आपका। लास्ट में कितना है? अड़तालीस सौ। ठीक है, सिर्फ जीरो का आपको ध्यान रखना है, सही जगह पे लिखोगे तभी सही आएगा, अदरवाइज गलत आ सकता है। ये आपका चार हो गया, ये आपका छः हो गया, ये आपका आठ हो गया, ये आपका चार हो गया, ये आपका दो हो गया, एक और एक हो गया। तो आपका आंसर क्या आएगा? One one two four eight six four. Correct है? एक बार चेक कर लीजिए, एक बार कैलकुलेशन देख लीजिए, कोई दिक्कत हो तो। सिर्फ 104 को मैंने 100 प्लस चार का क्यूब लिखा है, क्यों लिखा है? ताकि मैं इस फॉर्मूले को लगा पाऊं। इसके बाद ये सिर्फ फॉर्मूला लगाया और इनको एक्सपेंड किया है और अपना टोटल आ गया है। ठीक है।
आगे बढ़े। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ये है नौ सौ निन्यानवे का क्यूब करना है। तो क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ? क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? कोई फ़र्क पड़ा? एक हज़ार में से अगर मैं एक को माइनस करूँगा तो नौ सौ निन्यानवे ही मुझे मिलेगा। ठीक है? अब कौन सा फॉर्मूला मुझे काम में लेना है? X माइनस वाई का होल क्यूब करना है तो x cube minus y cube minus तीन x y, x minus y. Perfect? कोई दिक्कत यहाँ तक? ठीक है। चलिए लगाते हैं फॉर्मूला आपका। क्या लगेगा? एक हज़ार की घात तीन माइनस एक की घात तीन माइनस तीन गुणा एक हज़ार गुणा एक, और ये आपका कितना हो गया? नौ नौ नौ। इसको भी लिख दूँ? चलो अगले स्टेप में ही सॉल्व करेंगे। करेक्ट? कोई दिक्कत? सिर्फ़ फॉर्मूला हमने इस पे अप्लाई किया है। अब देखिए क्या निकलेगा। नौ तो ज़ीरो आएँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, एक। करेक्ट है? तीन ज़ीरो का क्यूब करूँगा तो नौ ज़ीरो बन जाएँगे आपकी। तीन तीन, छः, नौ। ये माइनस का वन आ गया। ये कितना आएगा आपका? माइनस का तीन हज़ार, इससे गुना होगा नौ सौ। चलिए इसको भी एक बार सॉल्व कर लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, नौ। माइनस वन, नौ सौ निन्यानवे को अगर मैं तीन से गुना करूँगा तो मुझे मिलेगा नौ तिया सत्ताईस का सात, हासिल लगी दो, उनतीस, हासिल लगी दो और उनतीस। तो मुझे माइनस में क्या मिलेगा? Two nine nine seven zero zero zero. कोई दिक्कत? ठीक है, करेक्ट है, सॉल्व कर लीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये हो गया। तीन ज़ीरो है, एक, दो, तीन और सात, नौ नौ, दो, और एक को भी इसी में जोड़ दो, ये आपका एक आ गया। इसको मुझे सॉल्व करना है तो ये नौ बार गया, नौ बचा, नौ बचा, दो बचा, एक बचा, एक बचा, सात बचा, नौ बचा और नौ बचा। चेक कर लो एक बार कैलकुलेशन।
दस में से एक गया तो नौ बचा, फिर नौ बचा, फिर नौ बचा, नौ में से सात गए, दो बचे, नौ में से नौ गया ज़ीरो क्या किया मैंने? नौ बचा, नौ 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 में से सात गए, दो बचे, फिर ये ज़ीरो, फिर ज़ीरो, ये ज़ीरो ये ज़ीरो, फिर नौ में से दो गया, सात बचा, नौ नौ, ठीक है? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? समझ में आया कि नहीं आया? चेक कर लो एक बार और, ठीक है? क्या आंसर आया इसका? नाइन नाइन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इसी के बेस पे। अब ये देखिए क्या बोलना चाह रहा है। यह बोलना चाह रहा है कि हमें इस वाले बहुपद के गुणनखंड करने हैं। अब इसकी शक्ल देख के हमको ये लग रहा है कि ये कुछ इस तरह की चीज है, ठीक है। एक दो तीन चार पद हैं, एक दो तीन चार पद उसके अंदर भी हैं। पहले वाले का क्यूब है, दूसरे वाले का क्यूब है, इसमें एक्स स्क्वायर वाई की टर्म है, इसमें वाई एक्स वाई स्क्वायर की टर्म है। तो इतना तो समझ में आ सकता है इसको देख के कि कुछ कुछ ऐसा फॉर्मूला इसके अंदर काम में आना चाहिए, पर ऐसा फॉर्मूला हम बनाने की कोशिश अब यहाँ पे करते हैं। क्या लिखा हुआ है आपके पास? एट एक्स क्यूब प्लस सत्ताईस वाई क्यूब प्लस छत्तीस एक्स स्क्वायर वाई प्लस चौवन एक्स वाई स्क्वायर। परफेक्ट। पहले वाले का क्यूब चाहिए तो इसको तो मैं दो एक्स की घात तीन कर सकता हूँ, इसको भी मैं तीन वाई की घात तीन कर सकता हूँ। कोई दिक्कत? इसका मेरे को परफेक्ट क्यूब बनाना पड़ेगा, परफेक्ट क्यूब, तभी ये फॉर्मूला मैं लगा सकता हूँ। अब देखिए यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा तीन, पहले वाले का स्क्वायर मतलब चार एक्स स्क्वायर, और फिर दूसरा वाला ये तीन वाई। क्या मैच कर गया है? कितना हुआ? बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस आ गया, एक्स स्क्वायर वाई आ गया, मैच कर गया। यहाँ क्या लगाऊंगा? तीन, पहले वाला संख्या दो एक्स और दूसरे वाले का वर्ग मतलब नाइन वाई स्क्वायर। देखो क्या मैच कर गया, ये आ गया तीन दूना छह, नौ छिक्की चौवन, परफेक्ट। तो ये वाला पोर्शन भी मैच कर गया अपना। अगर ये मैच कर रहा है तो किसका फॉर्मूला बनेगा ये? Two x plus two x plus तीन वाई का होल क्यूब। और मुझे अगर गुणनखंड करना है तो मुझे ये तीन बार लिखना पड़ेगा।
ठीक है? देख लो एक बार क्वेश्चन को। सिंपल ये वाला फॉर्म था, इसको मुझे इस फॉर्म में कन्वर्ट करना था। पहले पद का क्यूब किया, दूसरे पद का क्यूब किया। ये फॉर्मूला लगा के चेक किया तो ये वाला टर्म मैच कर रहा है, ये वाला टर्म इससे मैच कर रहा है तो इसका ये वाला फॉर्मूला अपना काम कर गया x प्लस वाई का होल क्यूब और उसको गुणनखंड है तो तीन बार अलग अलग लिख दिया। करेक्ट? आगे बढ़े। अब देखिए आपकी सर्वसमिका है, ये भी काफ़ी काम की सर्वसमिका है, कई जगह काम आती है, आपके नाइन्थ में भी काम आती है और बहुत सारी कंपटीशन एग्जाम्स में भी काम आती है। यह क्या बोलती है? यह यह बोलती है कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z किसके बराबर होगा? ये बराबर होगा x plus y plus z गुना x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. भारी वाली सा लगा कुछ? ठीक है, क्या होगा ये? इन तीनों को तो x plus y plus z एक, एक जैसे हो गया, पहले का वर्ग, दूसरे का वर्ग, तीसरे का वर्ग, माइनस पहला गुना दूसरा, माइनस दूसरा गुना तीसरा, माइनस तीसरा गुना पहला। तो सबसे पहले तो हम इसको सिद्ध करके देखते हैं कि ये किस तरह से आती है, इसकी उत्पत्ति किस तरह से होती है, वह हम एक बार देखते हैं। तो हम इसमें आपका ये लेफ्ट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड लेते हैं सबसे पहले तो। ये आपका x plus y plus z और ये किससे गुणा हो रहा है, ठीक है, राइट हैंड साइड लिया, इसको मैं सिंपल गुणा करके देखता हूं क्या मेरा इसके बराबर आता है या नहीं आता। पर इसका गुणा भी आपको थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ेगा, वरना इसको सॉल्व करके यहां तक लाने में कई बार इंसान गलती कर देता है। देखो x को एक्स स्क्वायर से गुणा किया तो क्या मिला, एक्स क्यूब मिला, ये आपका एक्स वाई स्क्वायर मिलेगा, ये आपका एक्स जेड स्क्वायर मिलेगा, माइनस का आपका एक्स स्क्वायर वाई मिलेगा, माइनस का एक्स वाई जेड मिलेगा और माइनस का एक्स स्क्वायर जेड मिलेगा। ठीक है, इस एक्स से मैंने इस पूरे को गुणा कर दिया। अब मैं इस वाई को इस पूरे से गुणा करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर वाई। कहाँ कहीं एक्स स्क्वायर वाई आ रहा है, ये आ रहा। अगर हम नीचे लिखते जाएंगे तो हमें कैंसिल करना बाद में आसान होगा। एक्स स्क्वायर वाई आ गया, वाई क्यूब आ गया, वाई क्यूब को मैं यहाँ पे रख देता हूँ। वाई जेड स्क्वायर, ये कहीं टर्म इसमें है ही नहीं, इसको यहाँ डाल दो। ठीक है, ये आएगा माइनस एक्स वाई स्क्वायर, ये रहा माइनस एक्स वाई स्क्वायर, यहाँ लिख दो। माइनस वाई स्क्वायर जेड, ये कहीं नहीं है, इसको यहाँ डाल दो। माइनस वाई स्क्वायर जोड़ गया माइनस एक्स वाई जेड, इसको यहाँ लिख दो।
ठीक है, इस पूरी टर्म को y से मल्टीप्लाई किया है, सिर्फ अरेंजमेंट अलग-अलग किया है। और अरेंजमेंट क्यों अलग किया है? ताकि इन चीजों को मैं कैंसिल कर पाऊं, इन चीजों को मैं कैंसिल कर पाऊं, इसको मैं जोड़ पाऊं, और ऐसे टर्म इसमें कहीं भी नहीं है, इसको मैंने साइड में डाल दिया है। Z से गुना करता हूं अब मैं, पहली टर्म मिलेगी एक्स स्क्वायर जेड, तो कहीं एक्स स्क्वायर जेड लिखा हुआ है, ये रहा आपका, इसको एक्स स्क्वायर जेड लिख दिया मैंने। जेड को वाई स्क्वायर से गुना किया तो जेड वाई स्क्वायर, ये रहा आपका वाई स्क्वायर जेड। फिर जेड को जेड से गुना किया तो जेड क्यूब आ गया आपका। फिर जेड को एक्स वाई से गुना किया तो माइनस एक्स वाई जेड आ गया आपका। फिर जेड को वाई जेड से किया तो माइनस वाई जेड स्क्वायर आ गया। फिर जेड को लास्ट में गुना किया तो माइनस एक्स जेड स्क्वायर, ये माइनस एक्स जेड स्क्वायर आ गया। ठीक है, अब इन सबको हमको जोड़ देना है। देखिए क्या क्या कैंसिल आउट हो गया आपका, यह दोनों कैंसिल हो गए, यह दोनों कैंसिल हो गए, यह दोनों कैंसिल हो गए, यह टर्म कैंसिल हो गई, यह टर्म कैंसिल हो गई, यह टर्म कैंसिल हो गई। समझ पाए? ये सब कुछ कैंसिल हो गया हमारा। क्या बचा? X cube plus y cube plus z cube, सब cancel, minus three x y z, इधर भी सब कैंसिल। ठीक है, तो हम यह बोल सकते हैं कि इसका मान बराबर होता है x plus y plus z, x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. ठीक है, परफेक्ट है फॉर्मूला। इसकी एक स्पेशल कंडीशन और है, इसको भी हम लिख लेते हैं, वो भी काफी महत्वपूर्ण है आपकी। क्या था फॉर्मूला हमारा? हमारा फॉर्मूला था x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, किसके बराबर है? X plus y plus z और x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का square minus x y minus y z minus z x. ठीक है, इसकी स्पेशल कंडीशन है इसी फॉर्मूले की, यदि आपका x plus y plus z का मान जीरो हो, यदि तीनों चर को जोड़ने के बाद आपको जीरो प्राप्त होता है तो क्या होगा?
तो क्या होगा? ये आपका एक्स क्यूब आ जाएगा, ये आपका वाई क्यूब आ जाएगा, ये आपका जेड क्यूब आ जाएगा, ये माइनस का तीन एक्स वाई जेड आ गया। और इधर क्या आएगा? राइट हैंड साइड की तरफ़ क्या आएगा? एक्स वाई जेड ज़ीरो हो गया। इसको मैंने ज़ीरो माना, इसके ज़ीरो की वजह से पूरा का पूरा टर्म मेरा ज़ीरो हो गया। ठीक है? अगर तीनों चर का मान ज़ीरो हो गया तो इधर की पूरी पोर्शन मेरी ज़ीरो चली गई। अब मैं क्या बोल सकता हूँ? और यह भी अपने आप में मेरा काफ़ी इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट है कि अगर x plus Y plus Z का मान ज़ीरो होता है तो x cube y cube z cube का मान जो है उन तीनों के गुणा से तीन गुना होता है। इस तरह के क्वेश्चंस भी हमारे काफ़ी पूछे जाते हैं। ये क्लियर है? ठीक है? तो हमने x plus Y की होल क्यूब देख ली, x minus Y का होल क्यूब देख लिया और एक फॉर्मूला ये देख लिया, ये वाला। और इसी के बिहाफ पे क्या होगा, x plus Y plus Z का मान अगर ज़ीरो है तो x cube plus Y cube plus Z cube का मान थ्री एक्स वाई जेड के बराबर होगा। अब इसी के ऊपर कुछ क्वेश्चंस लेते हैं हम। ये पहला वाला क्वेश्चन है, देखो इसके हमको गुणनखंड करने हैं। क्वेश्चन देख के सीधा सीधा समझ में आ रहा है कि ये वाला फॉर्मूला इसमें हमको अप्लाई करना है और उसको अप्लाई करने के लिए उसकी शक्ल उसके जैसी बनानी पड़ेगी। फॉर्मूला क्या है हमारा? ठीक है, ये फॉर्मूला है। तो इसकी जो शक्ल है वो इसके जैसी अपने को बनानी पड़ेगी। तो पहली संख्या का तो क्यूब करो, क्या लिखा हुआ है? आठ x cube plus Y cube plus सत्ताईस सत्ताईस जेड क्यूब माइनस अट्ठारह एक्स वाई जेड। परफेक्ट। इसकी शक्ल इसके जैसी बनाओ तो क्या कर सकता हूं मैं? ये कर दिया, ये तो ऑलरेडी एक जैसे ही हैं, इसकी शक्ल भी इसके जैसी बनाओ। ठीक है, तीन का क्यूब आपका सत्ताईस होगा। अब देखो क्या ये इसके बराबर आ रहा है, क्या ये आपस में बराबर आ रहा है? चेक करो। ये आपका हुआ दो तीन दूना छः, छः तीन अट्ठारह, अट्ठारह एक्स वाई जेड बराबर आ रहा है। बराबर आ रहा है तो डायरेक्ट फॉर्मूला आपका अप्लाई कर दो। किसके बराबर होगा ये? X plus Y plus Z के बराबर, और x square plus Y square plus Z square minus x square plus Y square plus Z square minus x Y.
minus y z minus z x. ठीक है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। आसान है ना या कंफ्यूजन है? एक बार चेक कीजिए, देखिए कहीं कुछ गलती है, समझ में आया नहीं समझ में आया। अगर ये फॉर्मूला आपको याद है, जो आपको याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, एक दो बार उसको देखना, एक दो बार रिवाइज करना, फॉर्मूला आपको याद हो जाएगा। एक दो बार ड्राइव कर लेना, दो बार भी अगर इसने इसका डेरिवेशन आपने इसका कर लिया, उसको ढंग से गुणा कर लिया, आप नहीं भूलोगे। तो ये पॉइंट तो आपका ये हो गया। दूसरी बात आपकी ये देखिए आप इसके बाद कि हमको ये इसकी शक्ल का ये दिख रहा है, जैसा ये दिया हुआ है ऐसा कैसा ये दिया हुआ है, तो दोनों को मैच करना पड़ेगा। पहला वाला परफेक्ट क्यूब होना चाहिए तो दो दो एक्स का क्यूब कर दिया, दूसरा वाला मैंने वाई का क्यूब कर दिया, तीसरा वाला मैंने तीन जेड का क्यूब कर दिया, और ये तीन एक्स वाई जेड के बराबर ये टर्म्स हो गई। फिर तो यहाँ से लेके यहाँ तक डायरेक्ट फॉर्मूला हमको पुट करना है, एक्स वाई जेड की वैल्यू को सिर्फ और सिर्फ रिप्लेस करना है। ठीक है, अब ये दो जो सर्व समीकाएं हैं ये आपकी बुक में दो क्वेश्चंस की तरह दिए हुए हैं। आपकी जो एक्सरसाइज है लास्ट वाली 2.5, उसके अंदर ये सर्व समीका नंबर 9 और सर्व समीका नंबर 10, ये दोनों क्वेश्चंस के रूप में दिए हुए हैं। पर ये हमको एज ए फॉर्मूला भी याद होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसके बेस पे कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस फॉर्मूले को याद करना कोई बड़ी बात नहीं है। देख क्या बोलता है, देखो एक चीज हमने देखी थी कि अगर हम x प्लस वाई का अगर मैं होल क्यूब करने जाता हूँ तो मुझे क्या मिलता है? ये वाली बात मान रहे हो नहीं मान रहे हो? इस बात से एग्री कर रहे हो? अगर मैं x प्लस वाई का होल क्यूब करूंगा तो मुझे इस तरह की टर्म मिलेगी। मेरे फॉर्मूले में कुछ इस तरह की शक्ल दिख रही है मेरे को, ऐसी कुछ चीज मुझे मेरे फॉर्मूले में नजर आ रही है, तो इसको मैं एक तरफ कर लेता हूँ, बाकी को दूसरी तरफ भेज देता हूँ। ठीक है, तो मैंने क्या किया, उस पूरे पोर्शन को उठा के इधर ले आया, तो इधर क्या बचेगा, ये वाला पोर्शन मेरा इससे मैच कर गया। अब इस वाले पोर्शन को इससे मैच कराना है। ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूं, दोनों में से मैंने x प्लस वाई को कॉमन ले लिया, कोई दिक्कत? X प्लस वाई दोनों में से कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा, ठीक है यही बचेगा।
इसके स्क्वायर को मैंने खोला तो क्या मिलेगा? X square plus y square plus twice x y minus तीन एक्स वाई। देख लो एक बार, यही बचेगा। एक्स वाई को कॉमन ले लिया, इसका स्क्वायर खोला, x square plus y square plus two x y minus three x y, और ये आपका ऐसे कैसे टर्म्स आ गई। कोई दिक्कत? अरे यार मैं हर बार इसको बीच में नहीं लिखवाता हूँ क्योंकि मुझे आदत कुछ इस तरह की पड़ी हुई है। चलो क्या आता है, इसको ऐसे बोलते हैं अपन, इस तरह से आपको याद हो गए। ठीक है, इसको आगे और हल करते हैं हम, तो क्या मिलेगा हमको? प्लस का दो माइनस का तीन। ठीक है, ये वाला अपने इसके बराबर हो गया। और याद रखना है तो कैसे रखोगे? देखो x cube plus y cube रखना है तो पहले जैसा लिखा हुआ है ऐसा कैसा ही प्लस का चिन्ह आएगा, और अगर यहाँ प्लस का चिन्ह आया है तो यहाँ माइनस का चिन्ह आएगा। ठीक है, यही आपको अगर x cube minus y cube याद रखना है तो यहाँ तो माइनस, जहाँ वाई है उसको माइनस वाई कर दो, तो वाई की जगह माइनस वाई करते ही ये तो चलो लिख ही देता हूँ पूरा, एक्स प्लस माइनस वाई कर दिया आपने, ये आपका एक्स स्क्वायर हो गया, ये माइनस हो गया, ये एक्स हो गया, ये माइनस वाई हो गया, जेड कैसे लिख दिया यार। ठीक है, एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस एक्स हो गया, माइनस वाई हो गया, और ये माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया। तो ये क्या आएगा, एक्स माइनस वाई, यहाँ पे आपका x square plus x y plus y square. तो देखो अगर यहाँ प्लस का निशान है यहाँ तो यहाँ भी प्लस का चिन्ह आएगा, अंदर माइनस आ जाएगा, यहाँ माइनस का है तो बाहर माइनस आएगा, अंदर प्लस आ जाएगा। ठीक है, इतनी सी बात है। और ये सर्वसमिका आपकी ये वाली है जिसको अभी हमने डिराइव किया है। तो टोटल हमने क्या देखा, टोटल हमने दस सर्वसमिकाएं देखी हैं। ठीक है, टोटल दस देखी हैं। दस को पेपर में आपकी कॉपी में एक जगह लिखो, उनको पहले उनको निकालना सीखो। जैसे हम इस सर्वसमिका को जिस तरह से हमने उसको डिराइव किया है ना, वो आपसे पूछा नहीं जाता, पूछने के चांसेस बहुत कम है। पर अगर आप उस डेरिवेशन आपने एक बार कर लिया तो उसका फॉर्मूला भूलना बहुत मुश्किल है, उसके बाद आपको याद रहेगा वो चीज़। तो सारे के सारे दस के दस को एक जगह रखो और उनको बीच बीच में एक बार रिवाइज करते रहो, और प्लस एक दो बार उनका डेरिवेशन करके देख लो, निकाल के उनको आप देख लो। ठीक है, एक जगह अगर लिखनी है तो लिख दो एक जगह सारी के सारी। चलो ठीक है, सबके सब हम एक जगह लिख ही देते हैं, सर्व समिकाएं।
पहली वाली क्या है? पहली वाली है x प्लस वाई का होल स्क्वायर बराबर x square plus twice x y plus y square. फिर क्या किया है? X y को माइनस वाई से रिप्लेस कर दिया है तो हर जगह माइनस वाई आ जाएगा। फिर क्या किया है? X square minus y square को लिखा है तो एक बार इनको जोड़ दो, एक बार इनको घटा दो और गुणा कर दो। फिर क्या था? X plus a x plus v, इसका क्या लिखोगे? एक बार इनको जोड़ दो, x से गुणा कर दो, एक बार दोनों को गुणा करके लिख दो। पांचवा क्या था आपका? तीन पद में स्क्वायर, पहले का स्क्वायर, दूसरे का स्क्वायर, तीसरे का स्क्वायर, ट्वाइस पहला दूसरा, ट्वाइस दूसरा तीसरा, ट्वाइस तीसरा पहला। ठीक है, पांचवा हो गया। छठा क्या था आपका? X प्लस वाई का अगर मैं तीन घात लूं तो ये आपका पहले का घात तीन, दूसरे का घात तीन, तीन x y, x plus y. और एक रूप और है इसका, पहले की घात तीन, इनकी घात को गिराते हुए लिखो, ठीक है, y की घात को बढ़ाते हुए लिखो, y की घात को इधर से गिराते हुए लिखो और बीच में तीन तीन से गुणा कर दो, तो क्या निकलेगा आपका? X की घात तीन प्लस तीन एक्स स्क्वायर वाई प्लस तीन x y square plus y cube. Clear? इसके बाद क्या था? माइनस में कर दो छः, सातवां नंबर लिखो आपका। X माइनस वाई का अगर मैं होल क्यूब करने जाता हूं तो आपका आएगा x cube minus y cube minus three x y x minus y, और आपका आएगा x cube minus three x square y plus three x y square minus y cube. ठीक है, इसके बाद आपका आठवां नंबर क्या था? आठवां नंबर था आपका x cube plus y cube plus z cube minus तीन x y z equals to x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. Correct? अगर इसमें x plus y plus z का मान जीरो हो जाता है, यदि x plus y plus z equals to zero है तो X cube plus y cube plus z cube का मान किसके बराबर होगा? तीन एक्स वाई जेड के बराबर होगा। ये आठ हो गई आपकी। नाइन्थ नंबर की सर्वसमिका बोलती है x cube plus y cube का मान एक्स प्लस वाई और अंदर आपका माइनस का चिन्ह लगा दो। और लास्ट दसवीं आपकी बोलती है अगर बाहर माइनस है तो अंदर लगा दो। सारी की सारी दस आपको एक पेपर पे लिखनी है और उसको एटलीस्ट अभी के लिए हर सात दिन में एक बार इसको देखना है, एक बार इसको रिवाइज करना है, फिर आप एक दो महीने में कर सकते हो। अगर इनिशियली आपने सात सात दिन में दो बार रिवाइज कर दिया तो फिर आप एक महीने तक इनको नहीं भूलोगे। एक बार लिख लो, सबको, सबकी उत्पत्ति कर लो, अपने आप सबको प्रूव करके देख लो। फिर सात सात दिन में इसको दो बार रिवाइज कर लेना। उसके बाद अगर आप एक महीने बाद भी उठाकर देखोगे तो आपको फॉर्मूला याद रहेगा, आप फॉर्मूला नहीं भूलोगे। और अगर ये फॉर्मूले याद हैं तो इस पूरी की पूरी प्रश्नावली में कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मान रखने हैं, वो अपन आसानी से रख सकते हैं। ठीक है विद्यार्थी, तो आज की क्लास को हम यहीं विराम देते हैं। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब हम इस एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए इतना ही।